नमस्कार दे इंडिया टॉप देख रहे हैं आप मेरा नाम अधिप तार्यन है चौबिस अगस्त की शाम को छे वजे पटना विस विद्याले के कैंपस में बिंदेश्वरी परसाद मंदल बीपी मंदल की मूर्ती को लगा दिया जाता है मूर्ती वहाँ पर उनकी प्रतिमा उ उन्होंने उनकी मूर्ती लगा दी 25 अगस्त को सुबा 6 बजे परसाद वहाँ पहुंसता है और 8 बजे तक उस मूर्ती को वहाँ से हटा दिया जाता है जिसके बाद करीब 4 दिन बीच चुके हैं पर डेली प्रति दिन हजारों की संख्या में जो छात रहे हैं वह सोक चादर संग के अध्यक्ष चुने गया है यानि लगभग 42 साल के बाद कोई 20 समाज का लड़का पटनाविस्विद्याले का अध्यक्ष चुना जाता है इन्हों नहीं यह सारा इनिशेटिव लिया था इन्हों नहीं मूर्ती लगवाई थी और यही अभी लगतार इसके लि और दिखाने के लिए देखिए प्रविशन की जहां तक बात है तो पूर्व के दिनों में ही मैं चादर संग अध्यक्ष होने के नाते सीनेट का मेंबर भी हूं और पटना विश्विद्याले में सीनेट की बैठा को बहुत तवज़ों दिया जाता है जिसमें पटना विश पूर्व के जो कुलपती रहे रास बिहारी सिंग जब हम लोग चुनाओ जीत के आये थे उस समय भी और अब ही हम लोगों ने कई बार आवेदन दिया हम लोग समझ चुके थे कि पटना विश्विद्याले में मंडल मसिहा बिपी मंडल जी की प्रतिमा कुछ लोग अस्था पित किया जिसके बाद विश्विद्याले प्रसाशन और कहीं न कहीं इसमें आरेसेस के लोग भीन भॉल्व थे भाजपा के लोग भीन भॉल्व थे जिनके कहने के बाद बीपी मंडल जी की प्रतिमा को वहां से विखंडित कर हटा दिया गया अब लगतार आंदोलन चल रहा है कि आप संग पर बात कर रहे हैं तिपनी कर रहे हैं मौदूदा सरकार नितिश कुमार की अभी वो त्यजस्विद्यादव के साथ दिखे जाती है जंगर्णा पर विवी मंडल को बहुत इज़त समान देते हैं लगतार उनकी बात भी करते हैं और उससे भी बड़ा सवाल है लुक्त सारी प्रतिमाई लगाई हुई है लेकिन हमारे विश्वित डाले में किसी ऐसे महापुरुष्त की प्रतिमा नहीं है और बीपी मंडल ऐसे महापुरुष्त है जिस पे देश की 80% अवादी को सेक्षिनिक कही एक धाचा देने का काम किया सिक्षा का अधिकार देने का काम किया वंचितों को उनका अधिकार देने का काम किया देश की 80% अवादी का एक अकेला महापुरुस बिपी मंडल जिसने देश को सिक्षित करने अकाम किया और इस तरह से बीपी मंडल की प्रतीमा को दिन दहारे हटा देना ये पश्ट हो चुका है कि इसमें आरसेस और संग के लोग पूरी तरह से मिले हुए है वरना इसमें किसी में इतनी हिम्मत नहीं थी किस प्रतीमा को छू भी सकते थे ये पूरी तरह से आरसेस और भाजपा के लोगों के द्वारा की गई कारवाई है और हम लोग लगातार सरक्त उतार कर मांग कर रहे हैं कि जिन लोगों ने बीपी मंडल जी की प्रतीमा को हटाने का काम किया है उन्हें बिश्विद्याले से जो भी अधिकारी हो उनको जल स जल बिश्विद्याले से बरखास किया जाए उन पे कानूनी करवाई हो गिरवतारी हो जेल भेजा जाए वरना पटना बिश्विद्याले चातर संग और बिहार के चातर नेता इसी तरह से सरकों पे उतर कर पूरे बिहार के बिश्विद्याले को बंद करने का काम करेंगे पूरे बिहार में भाजपा और आरसेस के खिलाप सरकुत उतरने काम करेंगे असी परतिसत पिछरों की अब आज बीपी मंडल जी जिसकी वज़ा से विश्वित द्याले के कुलपती बिहार के मुखमंत्री बिहार के नेता परतिपक स्रीत पेजश्वी यादव जी और अन मुख खूलने की जुरुत नहीं की बिहार के लगवग ओभी सी बिधायक और सांसत लेकिन किसी ने मुख खूलने के जरुवत नहीं की हम उन सभी से पूछना चाहेंगे कि आप बीपी मंडल के योगदान को क्या इस देश में भूल चुके हैं कि आप बीपी मंडल अधरनि शभी अधर जुपंदी आप क्यूट चूप हैं हम आग्रह करते हैं हम मानिये नितिश्कुमार जी से भी कहना चाहेंगे कि आप क्यो संग्यान नहीं ले रहे हैं अभी तक जुन्होंने उनकी मुर्थी को तोर के हटाया है आप संग्यान लिजिए बीपी मंडल की आप कहीं न कहीं विचारों की बात करते हैं उनके सिधांतों की बात करते हैं और जब जयंती के दिन बीपी मंडल की प्रतिमा को हटा दिया गया तो आपकी चुप्पी यह जाहिर करती है कि आप भी संग के साथ मिले ह हुए है तब आले यहां पर यह उठता है आप तेश्वी आदव का नाम ले रहे हैं आप जीस पार्टी साथ है जाप जनदिकार पार्टी इसको प्रमूख है पप्पु यादव फिलहाल जेल में है जब तेश्वी आदव उनकी गिरफ्तारी के समय चुप रहे हैं कुछ नही ही बोले तो बीपी मंडल के मुद्धे पर वह कैसे बोलेगे उनकी अपनी भी तो राजनिती है बीपी मंडल है देश मैंने आपको बताया तो कि देश में 27 परसेंट पिछरों को जदिकार मिला बीपी मंडल कोई राजनेता से पहले अब उनको महापुरुस कहा जाएगा ब अधिकार दिया था आगे बरने का पिछले समाच को आगे बर कहीं ना कहीं नेतरितव करने का अधिकार दिया था उस बीपी मंडल की हम बात कर रहे हैं राजनितिक लड़ाय अपनी जगही है लेकिन बीपी मंडल के सीधांतों पर आदरने स्री लालु परशाद यादर दर लेकिन बीपी मंडल की मूर्ती जो तो री गई वो राजनितिक मुद्दा नहीं है वो बैचारिक और सधान्तिक मुद्दा और इस मुद्दे पे चुप रहना कहीं से हमें नहीं लगता है कि ठीक बात है अधर्नियस्री तेजश्वी आदव जी से हम कहना चाहेंगे कि इनके विचारों को आज हम लोग पढ़ने का काम करते हैं, पटना विश्विद्याले के ये छात रहें, उसी पटना विश्विद्याले में बीपी मंडल की परतीमा क्यों अस्थापित नहीं होनी चाहिए, आप उनके जयन्ती के दिन मालियारपन करते हैं, आप उनके विचारों की बात अपनी रैलियों में करते हैं, पिधान सबाचुनाओं में आपने उनकी बात कही है, उनका नाम लिया है, और आज फिर इतना बड़ा हाथसा बिहार के सबसे वरे विश्विद्याले, पटना विश्विद्याले में उनकी मूर्ती तोर कर हटा दी गई, ये कहीं से चु बात कहीं जा रही है कि भाई, ना इसका परमिसन लिया गया और इसका ना तो अनुमती दिया गया, तब लोगों ने कभी प्रयास नहीं किया कि उसका परमिसन लिया जाए, लिखिए हमने आपको कहा कि बिश्विद्याले में सीनेट और सिंडिकेट की बैठक सर्व से सर्व परिमाने जाती है जिसमें पुरे बिश्वित द्याले के जितने भी प्रोफेसर्स रइस्टार्ट डिंग जितने भी लोग होते हैं यहां तक की छात्र भी उसमें सम्मिलित होते हैं उस सीनेट की बैठक का मैं खुद सदस भी हूं और उस बैठक में हम लोगों ने लगातार अगले दीन अखवार में भी छपा था इस बात को लेकर लेकिन वहां से इसको इगनोर कर दिया गया हमारी बातों को बैठक से इगनोर करना हम लोग समझ चुके थें कि जो विश्वित द्याले का महौल है विश्वित द्याले में आरदक्ता फैलाने के लिए वैसे लोग भ अल्यान के लिए जाना जाते हैं ओभी सी आरक्षन के लिए जाना जाते हैं मंडल कमिशन के लिए जाना जाते हैं इसलिए हम समझ चुके थें कि इनके सिधान्तों को कभी भी मानने वाले जो लोग आजादिकारी बैठे हुए जुन्होंने मूर्ती तुरवाई है वो लोग बिश्विध्याले में इस मुर्ती को हटा कर विखंडित करने काम किये उन्हें हम लगतार मुथ तोर जवाब दे रहें अपने अंदोलन से हम लोगों ने सपस्ट कर दिया है आगे हम लोग राजभवन जा रहे हैं आगे हम लोग सिगनेचर केंपेंड चलाने जा रहें बिश सरकार से कहिए कि मुर्ती को पुना उसी जगह पे अस्थापित करें जहां से इस मुर्ती को हटाया गया था वरना पूरे बिहार में विद्रो होगा और कल अन्य दल के अन्य संगठन के लोग भी सरकोर पर उतरने जा रहे हैं सभी पाठिया एक जूठ होकर OBC लोग एक जूठ होकर BP मंडल के साथ BP मंडल की प्रतिमा को पुना अस्थापित करने की मांग कर रही है। एक तरफ उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से मुके सहनी का मूर्ति का विवाद हुआ फुलन देवी के मूर्ति को लेकर पहुंचेते अस्थापित करने के लिए योगी सकार उन्हें रोक लेती है। विवी मंडल के पोते लगते हैं। उनसे भी बात कर सके ताकि उनका पक्ष भी जाना जा सुके। क्योंकि जो सत्ता रूठ दल है उसके वो प्रवक्ता है। तब तक लिए आप बने रहे हैं दे इंडिया टॉप के साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अगर आफ हमारे फेस्बूक पेज़ पर देखते हमारे पेज़ को लाइक फॉलो करें। इस वीडियो को शेर करें और खबरों को विस्तार से पढ़ने के लिए देंडिया टॉप डॉट कॉम पर आप जा सकते हैं। धन्यवाद।